जब भी हम अपने गार्डन में कोई नया पौधा लगाते हैं या पहले से ही कोई पौधा हमने लगा रखा है तो अचानक से उसकी पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं। तो यही रीजन आज हम जानेंगे कि किस वजह से हमारे Podho की पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं। आज के वीडियो का यही टॉपिक होने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको पूरी डिटेल मिलेगी। नमस्कार, मैं मोनिका, आप देख रहे हैं Family Fun Gardening चैनल। यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। फर्स्ट रीजन है jayada pani dalna। यदि आप किसी भी पौधे में jayada pani डालेंगे तो वह पौधा खराब होने लग जाता है। जब तक पौधे की मिट्टी 80% तक सूखी ना हो तब तक आप दोबारा उसमें पानी ना डालें। ये देखिए, इस तरह से आपको मिट्टी को चेक कर लेना है। मिट्टी इस तरह से भुरभुरी होने पर ही आप उसमें दोबारा पानी डालें। ज्यादा गीली मिट्टी वज-, की वजह से पौधे की जड़ें सांस नहीं ले पाती हैं और पत्तियां पीली पड़ने लग जाती हैं। सांस ना लेने के कारण पौधे की जड़ें खराब होने लगती हैं और हमारा पौधा भी खराब हो जाता है। सेकंड रीजन है Kam pani dalna। सिर्फ jayada pani डालने से नहीं, Kam pani डालने से भी हमारे पौधे की जड़ें खराब होने लगती हैं और पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं। यदि आपने पौधे की जरूरत के हिसाब से उसमें Kam pani डाला है तो भी पौधा खराब हो जाएगा। आप जब भी पानी डालें तो गमले के ड्रेनेज होल से चेक कर लें कि उसके ड्रेनेज होल से पानी बाहर निकलने लग जाए, तभी आप उसमें पानी देना बंद करें। यह सबसे अच्छा तरीका होता है पानी देने का। यदि पौधे की जड़ों तक पानी नहीं पहुंचेगा तो हमारा पौधा सूखने लगेगा और उसकी जड़ें सूखकर पौधा भी मर जाएगा। थर्ड है पोषक तत्वों की कमी। यदि आपके पौधे में पोषक तत्वों की कमी होगी तो भी उसकी पत्तियां पीली पड़ने लग जाएंगी, पौधा सूखने लग जाएगा। यदि आप अपने पौधे को अच्छे से इस तरह से हरा भरा रखना चाहते हैं तो आप उसमें 15 दिन में ये सभी खाद डाल सकते हैं। ये सभी खाद ऑर्गेनिक होती हैं, जैसे vermi compost, kitchen waste compost, गोबर की खाद, नीम खली, सरसों खली। आप इनको हर 15 दिन में अपने पौधे में डालकर अपने पौधे की ग्रोथ इस तरह से बढ़ा सकते हैं और उसे इस तरह से अच्छी अच्छी फ्रूटिंग भी पा सकते हैं। फोर्थ रीजन है मिट्टी का खराब होना। कई बार हम क्या करते हैं कि जब भी हम कोई पौधा लगाते हैं और जो भी मिट्टी हमारे पास होती है तो हम उसी में पौधा लगा देते हैं। खासकर चिकनी मिट्टी Podho के लिए अच्छी नहीं होती है। चिकनी मिट्टी को ये सब चीजें मिलाकर बेहतर बनाया जा सकता है, जैसे वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद, नीम खली, सरसों खली, कोकोपीट। यदि आप ये सभी चीजें चिकनी मिट्टी में मिलाएंगे तो आप उस मिट्टी में फिर जो भी कोई पौधा लगाएंगे तो वह पौधा 100% चलेगा, उसकी जड़ें बिल्कुल भी खराब नहीं होंगी और ना ही उसकी पत्तियां पीली पड़ेंगी। फिफ्थ रीजन है धूप की कमी होना। सूर्य का प्रकाश Podho के लिए बहुत जरूरी होता है। यदि आपके गार्डन में Podho को अच्छी तरह से 6 से 8 घंटे की धूप नहीं मिलेगी तो भी Podho की पत्तियां पीली पड़ने लग जाएंगी। तो अपने गार्डन में Podho को इस तरह से अरेंज करें कि उनमें पर्याप्त मात्रा में धूप आ सके और आपके पौधे अच्छी तरह से ग्रोथ कर सकें, जैसे कि हमारा ये गन्ने का पौधा कितनी अच्छी तरह से ग्रोथ कर रहा है।
तो ये थे कुछ टिप्स जिनको ध्यान में रखकर आप अपने Podho ki pattiyan पीली पड़ने से बचा सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं नए वीडियो में।